नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगी और आप देख रहे हैं फिल्म इमार्ट तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म इस 3-2 के एडवांस बुकिंग कलक्शन के बारे में साथ ही जानेंगे कि इस फिल्म को दुनिया भर में कितनी स्क्रिन्स पर रिलीज किया जा रहा है और फिल्म के बजट के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं साथ ही अगर आप भी इस फिल्म के लिए एकसाइटेड हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि होरर कोमेडी यूनिवर्स की ये एक मच अवेटेड फिल्म है जिसके लीड रोल में हमें सरदा कपूर के साथ राजकुमार राव, अभीशिक बेनर जी, वरुन धवन बिन नजर आने वाले हैं बताते चलें कि लगबग 80 करोड रुपए के बजट में बनाई गई इस तरी टू एक होरर कोमेडी फिल्म है जिसके टीजर और ट्रेलर को ओडियंस के तरफ से काफी शांदार रस्पॉंस मिल चुका है बताते चलें कि इस फिल्म को ओल ओवर इंडिया में 15 अगस्त को 3000 स्क्रिंज पर रिलीज किया जा रहा है बता दें कि इस फिल्म का क्लैस जोन इब्राहिम के फिल्म वेदा और अक्षे कुमार के फिल्म खेल खेल में से होने वाला है बावजूद उसके इस फिल्म को लेकर जो ओडियंस में बज़ बना हुआ है वो काफी जादा है और यही वज़ा है कि यह फिल्म अपने रिलीज से पहले इन दोनों फिल्मों को काफी पीछे छोड़ चुकी है और फिल्म अपने रिलीज से पहले इस सिरफ एडवांस बुकिंग में 4 लाग से ज़ाधा टिकेट बेच चुकी है बात करें फिल्म के पहले दिन के लिए और एडवांस बुकिंग कलेक्शन की तो वो 16 करोड रुपए से उपर हो चुका है जो कि इस साल के हाइस्ट एडवांस बुकिंग कलेक्शन है बताते चलें कि इंडियन बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म के आज पेड प्रिव्यू स्योज भी रखे गए है जी हाँ दोस्तों आज से हम साड़े नो बज़े के बाद इस फिल्म के पेड प्रिव्यू ओल ओवर इंडिया में दिखाए जाएंगे जहां पर दोस्तों फिल्म के एक लाग से ज़्यादा टिकेट ओलरी बिख चुके हैं और फिल्म अपने पेड प्रिव्यू में ही लगबग 6-7 करोड रुपे के आखड़े को टच करती हुई नजर आ रही है और इसी के साथ यह फिल्म पेड प्रिव्यूज में पदमावत और चेननी एक्सप्रेक्स के रिकोर्ड को भी ब्रेक कर देगी आदें के 15 अगस्त के दिन इस फिल्म के 1000 से भी ज़्यादा श्योज हाउसपुल हो चुके हैं और यही वज़य है कि दोस्तो यह फिल्म इंडियन बॉक्स ओफिस पर रिलीज के साथ ही 35 से 40 करोड रुपए के ओपनिंग लेने वाली है जो किसी भी फीमेल सेंट्रिक फिल्म के लिए इंडियन बॉक्स ओफिस की सबसे बड़ी ओपनर होगी मातर 80 करोड रुपए के बज़ट में बनने वाली फिल्म इस तरी टू इंडियन बॉक्स ओफिस पर सिरफ 3 दिनों के वीकेंड में ही अपनी रिकवरी कर लेगी और बॉक्स ओफिस पर यह एक ब्लोकबास्टर फिल्म बन जाएगी दोस्तों आपको क्या लगता है कि अक्षि कुमार के फिल्म खेल खेल में और जोन इब्रहम के फिल्म वेदा क्या इस फिल्म को रोक पाएगी हमें अपने राए कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें साथ ही डेली बॉक्स ओफिस रिपोर्ट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें